हेलो फ्रेंड, आपका स्वागत है आपके अपने channel non tech tech with S N Y में। मैं Premwati Yadav. आज हम homeopathy medicine BERBERIS VULGARIS के बारे में बात करने वाले हैं। इसका कॉमन नेम क्या है? बर्बेरी। इसकी फैमिली क्या है? बर्बेरिडेसी। ये वेजिटेबल किंगडम की मेडिसिन है, ठीक है। इसका मेन एक्शन हमें कहाँ देखने को मिलता है? यूरिनरी सिस्टम में, जैसे किडनी, यूरिनरी ब्लैडर में, ठीक है। इसका बहुत अच्छा एक्शन हमें लीवर एंड गॉल ब्लैडर में भी देखने को मिलता है। ये जॉन्डिस और गॉल स्टोन के लिए भी बहुत अच्छी मेडिसिन है, ठीक है। ये लेफ्ट साइडेड मेडिसिन है। इसका मेन एक्शन हमें लेफ्ट साइड में देखने को मिलेगा, जैसे left kidney, left urinary bladder, ureter, ठीक है। अब हम इसके पर्सन की बात करें तो इसका कॉन्स्टिट्यूशन कैसा होता है? पेल और अर्थी कॉम्प्लेक्शन देखने को मिलता है हमें। और चिक्स कैसे होंगे पर्सन के? सनकन होंगे। आई के अराउंड हमें ब्लू रिंग देखने को मिलती है, ठीक है। जैसे कि देखिए मटेरिया मेडिका क्या रहती है कि बहुत ज़्यादा भूल जाते हैं हम, क्योंकि सारे सिम्टम्स मिलते जुलते हैं हर मेडिसिन के कोई ना कोई सिम्टम। तो इसको याद करने के लिए मैंने एक ट्रिक बनाई है, I hope आपको पसंद आए। अगर आपको पसंद आए तो ज़रूर लाइक कीजिएगा, ठीक है। बर्बेरिस इसके नाम से ही मैंने बनाया है। तो यहाँ पे बी से क्या हो गया? Blue ring around the eye. इस पर्सन में हमें क्या देखने को मिलेगा? ब्लू रिंग मिलता है, ठीक है। अर्थी कॉम्प्लेक्शन होता है इस पर्सन का। रेडिएटिंग टाइप का पेन देखने को मिलता है हमें, जो एक पार्ट से दूसरे पार्ट में शिफ्ट हो जाता है, ठीक है। ब्रूस्ड पेन देखने को मिलता है विथ नमनेस सेंसेशन के साथ। स्पेशली पेन कहाँ देखने को मिलता है हमें? Left kidney and left ureter. जैसे हमने पहले ही बात की थी कि लेफ्ट साइडेड मेडिसिन है ये। ये रीनल कोलिक के लिए बहुत अच्छी मेडिसिन है। इन्फ्लामेशन देखने को मिलता है हमें यूरिनरी ऑर्गन में। सोरनेस देखने को मिलती है हमें किडनी में। इससे तो आपको समझ आ ही रहा होगा कि इसका मेन एक्शन हमें किडनी में देखने को मिल रहा है, ठीक है। अब हम वल्गेरिस से याद करते हैं कुछ चीज़ें। वल्गेरिस से वेजिटेबल किंगडम की मेडिसिन है। इसका यूरिन कैसा होता है? ग्रीन होता है, ब्लडी होता है, टर्बिड होता है, फुल ऑफ स्लिमी म्यूकस। ये लेफ्ट साइडेड मेडिसिन है, स्पेशली एक्ट करती है left kidney and left ureter में। गॉल स्टोन के लिए भी बहुत अच्छी मेडिसिन है। और इसके ऑल सिम्टम वॉश हो जाते हैं जब इसके बाद मोशन से, जार से एंड टच से, ठीक है। अब हम इस मेडिसिन को डिटेल्स में समझते हैं। फर्स्ट सिम्टम क्या है इसका? लेफ्ट साइडेड मेडिसिन है, ठीक है। जैसे left kidney and left ureter में इसका बहुत अच्छा वर्क है। इसमें हमें ब्रूज्ड पेन देखने को मिलता है विथ नमनेस एंड स्टिफनेस मिलती है किडनी में, ठीक है। सोरनेस देखने को मिलती है हमें किडनी में, बबलिंग सेंसेशन देखने को मिलता है, वॉश हो जाती है कंडीशन जार से एंड मोशन से।
बैकएक के लिए भी बहुत अच्छी मेडिसिन है। वॉर्स कब होता है कंडीशन? जब पर्सन बैठता है या सोता है, स्पेशली कब? मॉर्निंग के समय में। इसको सेंसेशन कैसे आते हैं? Numbness, stiffness, lameness with painful pressure in lumbar and renal region में मिलता है हमें। स्टिचिंग पेन देखने को मिलता है हमें लीवर रीजन में एंड गॉल ब्लैडर में। Shooting up to left shoulder, worse हो जाता है प्रेशर से। फिस्टुला जो होता है ना, अल्टरनेट करता है चेस्ट सिम्टम के साथ। ऐसा हमें और किसमें देखने को मिलता है? कैलकेरिया फॉस एंड साइलीसिया में। इसको हम याद कैसे कर सकते हैं? S B C, S B C, S for silicea, B for berberis, C for calcarea phos, ठीक है, S B C. Gall stone के बाद हमें इस पर्सन में जॉन्डिस देखने को भी मिल सकता है। और इसका यूरिन किस कलर का होता है? Green, bloody, turbid and full of slimy mucus. अब हम इसके पर्टिकुलर गॉल स्टोन की बात करते हैं। तो ये गॉल स्टोन के लिए क्या है? बहुत अच्छी मेडिसिन है, ठीक है। इसका हमें मार्क डिक्सन देखने को मिलता है लीवर में, लीवर में, जिससे बहुत सारे चेंजेस देखने को मिलते हैं, ठीक है। पेन कैसा होगा? Short, sudden, stabbing and puncturing type का पेन देखने को मिलता है हमें लीवर रीजन में। Pain is shooting, tearing, burning, stitching and tingling, और वन फॉर्म, वन पार्ट से अनदर फॉर्म में शिफ्ट होने वाला भी मिलता है, ठीक है। और इसमें हमें एग्रावेशन कब देखने को मिलेगा पेन के कंप्लेन में? जब जार से एंड मोशन से, ठीक है। गॉल स्टोन के साथ हमें इस पर्सन में जॉन्डिस देखने को भी मिल सकता है। और स्टूल कैसा होगा? वाइट, बाइललेस, क्ले कलर का, ठीक है। अब हम यूरिनरी सिम्टम्स की बात करते हैं तो यूरिन सिम्टम के लिए बहुत अच्छी मेडिसिन है। इसमें ना कांस्टेंट अर्जिंग देखने को मिलेगी पर्सन में, हमेशा मतलब यूरिन पास आउट करना चाहेगा इसका पर्सन, और इसको ऐसा लगेगा कि कुछ यूरिन इसके यूरिनरी ब्लैडर में रह गया है, ठीक है। बर्निंग पेन भी दिखेगा हमें ब्लैडर में, ब्लैडर बहुत ज़्यादा इरिटेबल होगा और यूरिन बहुत स्लो स्लो फ्लो होगा। जैसे हम क्या करते हैं, यूरिन एक बार में फ्लो करते हैं, बट इस पर्सन में हमें जैसे बोल सकते हैं कि बूंद बूंद फ्लो होगा, ठीक है। यूरिन कैसा होगा? Greenish, bloody with mucus and jelly like sediment के साथ देखने को मिलेगा, ठीक है। बहुत ज़्यादा dark, turbid with copious sediment के साथ। अब हम इसके रीनल कोलिक की बात करते हैं तो ये बहुत अच्छी मेडिसिन है हमारे स्टोन के लिए, स्पेशली अगर लेफ्ट साइड के किडनी में स्टोन हो गया है या यूरेटर में हो गया है, यूरिनरी ब्लैडर में हो गया है, तो हम इस मेडिसिन के बारे में सोच सकते हैं, ठीक है।
इसमें हमें किडनी में अगर स्टोन हुआ है तो हमें क्या देखने को मिलेगा? नमनेस देखने को मिलेगी इस पर पहले तो किडनी रीजन में, ठीक है। बबलिंग सेंसेशन मिलेगा, स्टिफनेस मिलेगी, लैमनेस एंड पेनफुल प्रेशर देखने को मिलेगा हमें किडनी रीजन में, बर्निंग एंड सोरनेस मिलेगी किडनी रीजन। कैरेक्टर कैसा होगा पेन का? स्टिचिंग एंड कटिंग टाइप का पेन देखने को मिलेगा, ठीक है, लेफ्ट किडनी में स्पेशली। और ये उसके बाद यूरेटर में जाएगा किडनी से, फिर ब्लैडर में, देन यूरेथ्रा में। पेन क्या करता है? रन करता है। और एक्यूट कंडीशन की बात करें तो पेन बहुत ज़्यादा सीवियर होता है। इसके साथ हमें हिमेच्यूरिया देखने को मिल सकती है विथ सोरनेस इन यूरेथ्रा। मतलब हिमेच्यूरिया मतलब क्या हो गया? ब्लड इन यूरिन, ठीक है। एक्यूट कंडीशन की बात की हमने। और यूरिन का कैरेक्टर क्या हो सकता है? Bloody, greenish with thicky slimy mucus and jelly like sediment. और क्रोनिक कंडीशन में हम बात करें तो यूरिन कैसा देखने को मिलेगा? Dark turbid with copious sediments. और यूरिन ना बहुत धीरे धीरे फ्लो होगा विथ कांस्टेंट अर्जिंग, मतलब ये यूरिन पास आउट करना चाहेगा इसका पेशेंट क्योंकि इसको अर्जिंग हो रही है, बट बहुत धीरे धीरे पास आउट करेगा। आप एक स्टोन के पेशेंट को इमेजिन कीजिए तो उसमें आपको क्या देखने को मिलता है कि यूरिन पास आउट जल्दी नहीं होता है, उसकी वजह से उसमें पेन भी बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है, ठीक है। और कई बार यूरिन के साथ हमें ब्लड देखने को भी मिलता है, तो हम इसे हीमेच्यूरिया बोल देते हैं, ठीक है। सोरनेस देखने को मिलती है हमें यूरेथ्रा में। और उसके बाद बर्निंग, स्टिचिंग, कटिंग टाइप का पेन होता है। आपको पता हो तो यूरेटर पेन लेबर पेन के बराबर दर्द देने वाला पेन होता है, ठीक है। और इसका पेन भी कैसा जाता है? किडनी से यूरेटर, फिर ब्लैडर, देन यूरेथ्रा में, ठीक है। पेन रन अप कर रहा था। तो हम बस स्टोन के बारे में सोचेंगे तो हम इस मेडिसिन को पूरी याद कर सकते हैं। ये किसी भी तरह का स्टोन हो, कहीं पे भी हो, हम इस मेडिसिन के बारे में सोच सकते हैं। इसका बहुत अच्छा एक्शन देखने को मिलता है हमें, ठीक है। अब हम रूमेटिज्म की बात करते हैं तो ये हमें कहाँ देखने को मिलेगा रूमेटिज्म? स्पेशली हमें शोल्डर में, ठीक है, आर्म्स में, फिंगर्स में, टो में, फीट में। और फीलिंग कैसी आएगी? सोर एंड लेम फीलिंग आएगी। जॉइंट्स में जो है ना इसको सोर एंड लेम फीलिंग देखने को मिलती है हमें, ठीक है। पेन कैसा होता है? बर्निंग, स्टिचिंग और टीयरिंग टाइप का पेन देखने को मिलता है, ठीक है, जो रेडिएट करता है। मान लीजिए यहाँ पे था पहले तो फिर उसके बाद यहाँ पे हो सकता है, रेडिएट करता है पेन, ठीक है। Appears in one part of the body then to another part of body. जैसे यहाँ पे अपीयर था, फिर अगर अगली बार हम यहाँ पे सोच सकते हैं।
अब हम इसके एग्रावेशन की बात करें मोडालिटी, तो चार मोशन एंड वॉकिंग से इसके रूमेटिक के कंप्लेन बढ़ जाते हैं और इसके साथ हमें गाउटी कंप्लेन्स भी देखने को मिल सकते हैं, यूरिनरी ट्रबल्स भी देखने को मिल सकते हैं इस पर्सन में रूमेटिज्म के साथ। अब हम जनरल मोडालिटी की बात करते हैं तो हमें मोशन से, वॉकिंग से, कैरेज राइडिंग, सडन जर्किंग या मूवमेंट से इस पर्सन में एग्रावेशन देखने को मिलता है, मतलब इसकी कंडीशन वॉर्स हो जाती है, ठीक है। और ये किस किस मेडिसिन के सिमिलर है? लाइकोपोडियम एंड सार सार्सपरिल्ला से किसमें? रीनल कोलिक में, ठीक है। और अगर इसका बहुत ज़्यादा डोज ले लिया गया तो एंटीडोट कर सकते हैं हम बेलाडोना से। I hope ये वीडियो आपके लिए यूजफुल हो। अगर आपको पसंद आई हो like, share and subscribe my channel. Comment करके ज़रूर बताइएगा। Thank you for watching.